नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज किस वीडियो पर मैं आपको बता हूँगा कि कैसे आप अपने MI6X पर DSLR केमरा सेटिंग कैसे कर सकते हैं ठीके तो दोस्तों यहाँ पर DSLR केमरा सेटिंगा करना है किसे आपको DSLR का व्यूव मिलेगा आपके फोटो पर तो आज के इस वीडियो पर हम यही चीज़ बात करने वाले तो दोस्तो अगर आपको भी जानना है कैसे यह सेटिंग आप कर सकते हैं तो आप वीडियो को पुरा जरू देखना वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकुन को क्लिक जरू कर लेना यह यह आपको ओनलाइन पेसा कामाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज जरू करें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो दोस्तो यहाँ पर मैं अपना केमरा को ओपेंड कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तो मैं आपको सेटिंग बता रेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर दोस्तो मैं आपने एक दूसरे मोबाइल पर जो है व्यू ले रहा हूँ फोन का ठीक है तो दूसरे जो मोबाइल है उसका व्यू ले रहा हो तो यहाँ पर दोस्तो आपको सबसे पहले तो करना क्या है आप पोट्रेट मोट को सेलेक कीजिए और दोस्तो डियसलर पर होता क्या है बेग्राउंड ब्लर होते हैं केमरा क्वालीटी अच्छे होते हैं केम वो दोस्तो सेटिंग के वज़े से इसा होते हैं तो अगर आप सेटिंग करते हैं डियसलर पर तो दोस्तो आपको ब्लर बेग्राउंड मिल जाते हैं ठीक उसी तरह आपको अगर ब्लर बेग्राउंड चाहिए डियसलर केमरा के सेटिंग के साथ तो आपको यह पोट्रेट म लिया गया है तो ठीक इसी तरह से आपका picture यहाप पर निकलेगा ठीक है सबसे पहले तो आपको यह सेटिंग portrait mode पर डलना है उसके बाद आपका जो यहाँ पर AI system है उसको on कर लेना है ठीक है AI camera को on करना है ठीडोअ करना है ट्रीडोट्स पर में beauty आ जाएगा filters आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं किस तरक आपको filter चाहिए वह आपको यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है beauty आप सेट कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आप एक बहुत ही अच्छा focus लेकर यहाँ पर आप camera को use कर पाओगे उसके बाद camera setting पर क्या है आए देखते हैं कुछ काम का चीज़ यहाँ पर मिल जाते हैं तो आच्छी बात है तो दोस्तों open करती है यहाँ पर एक चीज़ दिखिया मुझे यह mode focus and shoot इसको enable करना ना भूले ठीक है यह आपको बहुत मदद करेगा जब आप DSLR camera यह यहाँ पर setting कर रहे क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपका जो photo है उसको यहाँ पर focus भी किया जाएगा और shoot भी करेगा ठीक है तो बस यह setting आप यहाँ से enable कर ले उसके बाद दोस्तों जैसे मैंने कहा है उसको आप use कर लिजे ठीक है यहाँ पर वीडियो को लंबा ना करते हु ठीक आप एक बार try करके देखे camera quality एकदम यहाँ पर दोस्तों perfect आपको मिलेगा थोरा सा दोस्तों practice करने के बार आपको perfect shot मिल जाएगा आपकी camera पर portrait mode use करें अगर आपको जो है दोस्तों यहाँ पर DSLR के background जैसा चाहिए अगर आपको दोस्तों normal background चाहिए तो दोस्तों 48 Megapixel क HD is on यानि कि ultra white camera angle से आप पूरा picture को click कर सकते हैं ठीक है तो आप यह भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको normal picture click करना है वो भी DSLR mode पे तो दोस्तों यह setting आपको मिल जाते हैं इसको use करके देखें बहुरी कमाल का setting है तो इस प्रकार से दोस्तों आप देरे-देरे करके पूरा setting समझ जाओगे सीख जाओगे और आपको short अच्छे-च्छे मिलना शूरू हो जाएगा आपके device पर ठीक है तो आज के इस वीडियो पर बस इतने camera improvement के लिए आपको mobile जो है उसको update करते रहना है आपके जो software है उसको update करते रहना है तो उससे आपका camera पर जो है improve होते रहेगा तो आज की इस वीडियो पर बस इतने वीडियो अच्छे लगा तो वीडियो को like करें thanks for watching